तो standard normal distribution, normal वाले डिस्ट्रीब्यूशन पे म्यू की जगह 0 लिख दो और सिग्मा की जगह 1। NormalDistribution में म्यू की जगह 0 और सिग्मा की जगह, ये पीडीएफ है स्टैंडर्ड नॉर्मल का। ध्यान से देखो, ये क्यूमुलेटिव Probability बताएगा एफ ऑफ जेड। तो 0 तक की, क्योंकि 0 के सिमेट्रिक है ना, जितना 0 के राइट में तो 0 के, तो 0 तक की Probability कितनी हो जाएगी? अरे 0.5 नहीं होगी क्या? मिड पॉइंट 0 है ना बेटा, और 0 से आगे की भी कितनी होगी? तो क्या मैं ऐसे बोल सकता हूँ F z at 0 is what, 0.5, या यूं कहो कि probability z is less than equal to 0, बात तो एक ही है बेटा। या यूं कहो फाई z 0, ये सब नोटेशन सेम है बेटा, ये सब स्टैंडर्ड नॉर्मल के लिए यूज होती है, क्योंकि 0 मिड पॉइंट है तो 0 तक की Probability 0.5 हो गई बेटा। और ये एरो लेफ्ट से क्यों बनाया? क्योंकि लेफ्ट से Probability बताता है एक पॉइंट तक, मतलब माइनस इन्फिनिटी से 0 तक, 1 तक, ऐसे जितने भी Probability टेबल हैं सब लेफ्ट से Probability बताते हैं। लेफ्ट का मतलब लेस देन होता है। जितने भी Probability टेबल्स हैं सब लेफ्ट से Probability बताते हैं और लेफ्ट का मतलब लेस देन होता है। आप एक बार असाइनमेंट निकालिए सारे बच्चे प्लीज़। हाँ, वेरिएंस भी वन होता है, जब स्टैंडर्ड डिविएशन 1 है तो वेरिएंस भी 1 होगा, उसका स्क्वायर भी बेटा। असाइनमेंट निकालो। और मैंने कहाँ तक क्वेश्चन करा दिए थे आपको? किया क्वेश्चन?
59 39 हो गया। फिर पॉजिटिव है सर।
आज तुम्हारी क्लास जो है 3 घंटे की है, एक्सटेंडेड है तुम्हारा सेशन आज।
2 बजे।
हाँ 2-3 बजे तक है शायद तुम्हारी क्लास। चलिए जी, मैं इसी पे वापस आ गया हूँ। देखिए पहले इसको देख लीजिए एक बार जरा, एग्जाम्पल देखना बेटा इधर बोर्ड पे, साहिल इधर, साहिल इधर। मान लो मैंने कोई ऐसे एग्जाम्पल लिखा, x follows normal 25 36, तो साहिल मीन क्या है इसका 25 और वेरिएंस क्या है 36, राइट। अब साहिल तुम्हें बोला मुझे लेस देन 24 की Probability बताओ, क्या बताओ लेस देन, तो आप इंटीग्रेट करोगे कि स्टैंडर्ड नॉर्मल या उसका सीडीएफ यूज करोगे? सीडीएफ। इस x को क्या बनाना है, x minus mu by sigma. अरे अभी तो बताया था। तो इस x में से क्या माइनस करूं पहले तो बताओ। करता हूं बेटा, पहले फॉर्मूला लिखना सिखा दूं, फिर किससे डिवाइड करूं। ओके, तो 24 माइनस म्यू, अच्छा तो ये z आ गया ना, अब इसको z बोल दिया, राइट। तो 24 माइनस बाय 6, तो अब हमें बतानी है probability z is less than. अब ये हमारे को टेबल में मिलती है वैल्यू, कहाँ मिलती है बेटा? तो हमें रुको, नहीं मिलेगी तुम्हें, पहले सीख लो बेटा एक बार प्लीज। तो मेरे कहने का क्या पर्पज है, मैंने इंटीग्रेशन नहीं किया है, जैसे मैं काई स्क्वायर में कर रहा था वैसे ही कर रहा हूँ कि नहीं कर रहा हूँ बताओ यहाँ पर। अरे है ना, तो उस x को z बनाना है आपको, ठीक। Z का मीन 0 है और वेरिएंस 1 है, x का मीन तो दिया होगा हर बार आप, स्टैंड नॉर्मल बनाना है। तो ये स्टैंड नॉर्मल के लिए बेटा ये काम करना होता है, और अभी कार्रवाई शुरू होगी, अभी हुई नहीं है अभी, तो ये सारा साइड वाला लिखना नहीं है अभी आपको, बोर्ड पे देखो अब दोबारा से। तो ये मैं दिखा रहा था हो क्या रहा है। अब मैं बनाऊंगा बहुत सारी फोटो। मैंने कहा x minus mu by sigma को हम z बोलते हैं, और z follow करता है कौन से डिस्ट्रीब्यूशन को बेटा? इसको क्या बोलोगे नाम, क्या नाम बोलोगे? नॉर्मल 0 1 बोलोगे कि स्टैंड नॉर्मल? Thank you. जब भी 0 1 आ जाता है तो वो क्या हो जाता है बेटा? Stand normal. 0 1 अपने आप नहीं आता, लाना पड़ता है हमारे को। क्या करके लाना पड़ता है? रैंडम वेरिएबल में से उसके मीन को माइनस करते हैं, किससे डिवाइड करते हैं? स्टैंडर्ड डेविएशन से। प्लीज ये जो टॉपिक है अब से आपकी 2 क्लासेस हुआ करेंगी, दो क्लासेस कैसे हुआ करेंगे मैं आपको पहले ही बताया था, you are prepared. एक तो हम टॉपिक जो आपका डिस्ट्रीब्यूशन चल रहा है, आज से डिस्ट्रीब्यूशन से ही, जो स्टैंड नॉर्मल से आपका नया जीवन स्टार्ट होगा। जिसने अभी भी नहीं पढ़ा है यहाँ से पढ़ना शुरू कर दे और पेपर पास। अब हमारा हर क्लास में लगभग एक चैप्टर खत्म हो जाया करेगा, एक चैप्टर ऐसे खत्म हो जाएगा। अब सबसे पहले हम जैसे स्टैंड नॉर्मल कराने के बाद सबसे पहला चैप्टर हम स्टार्ट करेंगे CLT, एक क्लास का, पर फिर भी मैं दो लगाऊंगा इस पर। सैम्पलिंग एक क्लास का है, एक ही लगा देंगे। पॉइंट एस्टिमेशन 3 4 5 6 क्लासेस का है वो। तो ये टॉपिक स्टार्ट हो जाएंगे। क्यों स्टार्ट करने हैं? हमारे बहुत सारे बच्चे कोई इकोनॉमिक्स ऑनर्स में है, कोई स्टैट्स में है, कोई किसी में उनके सेमेस्टर्स के एग्जाम भी हैं, ताकि वो वाला कोर्स जो उनके कॉलेज में है वो यहाँ पर कर लेंगे तो उनको कॉलेज का आसान हो जाएगा थोड़ा सा। तो आपको डबल क्लास लेंगे, टाइम से पहले कोर्स खत्म करेंगे, ज़्यादा अच्छा प्रैक्टिस कर पाएंगे, ज़्यादा सटीक तैयारी कर पाएंगे, 100% रिजल्ट की तैयारी कर पाएंगे हम लोग। क्यों टाइम है तो उसका यूज़ करते हैं ना, क्योंकि फिर टाइपिंग भी प्रैक्टिस करनी है, सब कुछ करना है। तो अब से हर रोज़ जब भी क्लास होगी आपकी दो क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं, करेक्ट है जी? बिल्कुल। एक चलेगी आपके बाद वाला बैच, दो टॉपिक चलेंगे अब आपके, और सारे ऑनलाइन वाले भी सुन लो, ऑफलाइन वाले भी। और ये अब सीरियस होने का टाइम आ गया है, एक महीना एटलीस्ट। सिर्फ आपको नवंबर का महीना जान लगानी है। अक्टूबर से अब मान लो 15 तारीख है, 15 दिन ये वाले और अगले महीने की डेट एक महीना, फिर तो एग्जाम आ जाएंगे दिसंबर में फिर से आपके, शायद ऐसा ही है ना? नवंबर में एग्जाम्स या दिसंबर में है? इंटरनल नहीं, फाइनल्स
माइनस तो
दिसंबर में, कंफ्यूज है शायद।
9।
अच्छा आईपी, अच्छा
जनवरी में ही है।
हाँ, अच्छा जो भी है कोई नहीं, मैनेज करेंगे उसको। सबसे अच्छी बात है ना, वीडियो तो है ही हमारे पास, ऑनलाइन तो है ही, कोई चीज़ छूट। पर प्लीज़ मेरी एक हाथ जोड़ से आपसे विनती है, जो बच्चे ऑफलाइन आ रहे हैं वो आते रहिएगा, आपको मज़ा आ जाएगा। आप बोलोगे सर क्या नेक्स्ट लेवल की तैयारी, क्योंकि ऑफलाइन आने में क्लास के साथ चलना पड़ता है, ऑनलाइन में आप अपने हिसाब से चलते हैं, जब आपको पढ़ना है पढ़ते हैं, और वो क्लास के साथ कभी नहीं चल पाते, बहुत पीछे रह जाते हैं। एक बार आप क्लास के साथ चलने में जान लगानी पड़ती है भाई, क्योंकि घर पे पढ़ के आना पड़ता है, वो पढ़ना पड़ता है, और क्लास फास्ट नहीं चल रही बहुत, किसी से ही पूछ लो, बहुत स्लो पढ़ा रहा हूं मैं, फास्ट नहीं पढ़ा रहा हूं, आराम आराम से यहां तक। अब आगे देखो ऐसे उड़ेंगी चीजें, अब उड़नी शुरू होंगी चीजें फटाफट, ठीक है। तो हमारा ये बैच अच्छा खासा बना हुआ है, 35-40 बच्चे हैं, तो क्यों ना इन पे पहले टारगेट करके मेहनत करी जाए और 100% रिजल्ट के लिए हम काम करेंगे सारे मिलके। देखो पास तो सबको होना है, थोड़ा पहले कोर्स खत्म करेंगे, अच्छे से तैयारी कर लेंगे तो हम रिलैक्स हो जाएंगे थोड़ा सा, अपने सेमेस्टर के एग्जाम्स को भी ढंग से टाइम दे पाएंगे, ठीक है। तो आपकी अब से दो क्लासेस हो गई हैं, और जो संडे क्लास नहीं हो रही थी, कुछ ऐसा सिस्टम कर रहा था मैं कि आगे पीछे करके एडजस्ट करके सेम पेस पे ले आऊँ मैं, इसलिए कर रहा था मैं ऐसा ही। तो आ जाइए भाई, अब खतरनाक वाली चीज़ है, इसके बिना आगे गुजारा नहीं है। यहाँ से आगे ये स्टैंड नॉर्मल है, सबका बाप है ये सब कुछ यही करेगा अब आगे।
तो बोर्ड पे देखें प्लीज कैसे करते हैं, मैंने बता दिया आपको प्लीज। अच्छा जी, इधर आरिका जी एक्सपेक्टेशन ऑफ जी निकालिए। आरिका एक्सपेक्टेशन ऑफ जी, तो क्या करूं बताओ, 1 बाई सिग्मा बाहर ले लूं, एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स माइनस, अरे यही आएगा, बोल बेटा, ये 1 बाई सिग्मा को ही बाहर ले लेता हूँ ना पूरा, ऐसा सुंदर लगेगा देखने में थोड़ा सा ऐसे हैं। और एक्स कौन सा डिस्ट्रीब्यूशन फॉलो करता है, उसका मीन क्या है मेरे बेटा? अरे म्यू है ना, तो क्या आंसर आया मेरे बच्चे? मैं तो कह ही रहा था जीरो है मीन, अरे कह तो रहा था। वेरिएंस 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 बोलो, 1 अपॉन स्क्वायर प्लस, अरे वेरिएंस ऑफ अ कांस्टेंट क्या होता है? मैं लिख दूं स्टेप फिर भी कोई बच्चे को कंफ्यूजन ना हो जाए, कोई कंफ्यूजन नहीं चाहिए। प्लस वेरिएंस ऑफ, वेरिएंस के सामने माइनस नहीं आता, पाप चढ़ेगा। तो कांस्टेंट, वेरिएंस ऑफ कांस्टेंट क्या हो जाएगा बेटा? हाँ, तो वेरिएंस ऑफ एक्स क्या है बेटा? सिग्मा स्क्वायर। कट के क्या आंसर आया? क्योंकि मैं बता देता हूं यहां पर कि एक्स कौन से डिस्ट्रीब्यूशन फॉलो करता है, normal with mean mu variance sigma square. अरे करेक्ट है। कैसे बना समझ में आ गया ना? तो आपको रुको, लिखना नहीं अभी, समझो पहले। और आ जाओ बोर्ड पे मेरे साथ, दो फोटो बन पाएंगे यहाँ, दो बनाते हैं। अब आपको मैं फोटो से दिखाना चाहता हूँ चीज़ों को, ताकि आपको समझ बढ़े आपकी थोड़ी सी। प्लीज रटना मत, समझना। ये आपका स्टैंड नॉर्मल का कर्व है मेरे बेटा, ठीक। मुझे Probability मांगी है, ठीक है, ए से आगे की, तो मुझसे मांग रहा है एग्जाम में probability z is greater than और इक्वल टू what, correct. और हमारा जो टेबल है, स्टैंड नॉर्मल टेबल है, वो लेफ्ट से Probability बताता है। कहां से बताता है बेटा? जितने भी Probability टेबल हैं सब क्यूमुलेटिव Probability बताते हैं और लेफ्ट से बताते हैं एक पॉइंट तक। लेफ्ट का मतलब लेस देन, लेफ्ट का मतलब यहां ग्रेटर देन है, मुझे इसको लेस देन में लाना है। तो टोटल Probability में से क्या ये माइनस कर दूं बेटा? क्या मैं इसको ऐसे भी लिख सकता था मेरे बच्चे? अरे बोलो भाई, साफ सीधी बात है। तो आगे से कभी भी मेरे बेटा आपको ऐसे आ जाए x is greater than 1.5, तो आप सीधा 1 माइनस क्या लिखेंगे, fz eight, ऐसे लिखेंगे। पूछ रहा हूं आपसे नलायको, फिर देखो आंखें खोलो पहले, आंखें। ये x नहीं होना चाहिए, क्या होना चाहिए? हाँ, क्योंकि x को पहले क्या बनाना पड़ेगा, तब ये चीजें जो मैं बता रहा हूं ये x पे अप्लाई, ये z पे अप्लाई होंगी प्लीज। और z कैसे बनता है समझ में आ गया?
अब उतारो प्लीज पहले इसको। अच्छा मैं इसको दिखा भी देता हूँ, एग्जामिनर को बता देता हूँ। एग्जामिनर ये स्टैंड नॉर्मल का ग्राफ है और हम लेफ्ट से Probability बता रहे हैं। अच्छा बेटा एक सेकंड बच्चों, प्रीवियस देख लो, कुछ देखना है उस पर। अब सही चीज शुरू हुई है। क्या अभी कराता हूँ, अभी करा के भी दूंगा, टेंशन मत लो। हो गया। ये नंबर 1 फोटो थी। तो कभी भी z greater than equal to a है तो 1 माइनस कर सकते हैं उसको ऐसे करके, तो पता ही है आपको ये बात कि टोटल Probability 1 होगी हमेशा। NormalDistribution की रेंज क्या है बेटा? NormalDistribution की रेंज क्या है? इन्फिनिटी। और स्टैंडर्ड नॉर्मल की रेंज क्या है? Same same. अरे इसमें x को इन्फिनिटी रखो तो इन्फिनिटी तो रहेगा ये, x को माइनस इन्फिनिटी रखोगे माइनस इन्फिनिटी तो रहेगा ये। पता है बच्चे क्या करते हैं, रेंज चेंज करके 0 से 1 कर देते हैं। आओ फोटो नंबर 2। ओके, कहता है -a तक की Probability बताओ। खास बात बोलता हूँ तुम्हें, हमारा जो स्टैंडर्ड नॉर्मल टेबल है मेरे बच्चों, वो सारे उसमें पॉजिटिव नंबर है सारे, क्योंकि 0 तक की Probability कितनी है? 0.5। तो अब page number 160 of standard normal table पहुंचो जरा एक बार और देखो, पहली Probability 0.5 से स्टार्ट है, तो 0 तक की Probability 0.5 है, उसमें नेगेटिव नंबर एक भी नहीं होगा। स्टैंडर्ड नॉर्मल टेबल पे पहुंचो बच्चे सारे, उसमें नेगेटिव नंबर एक भी नहीं होगा। 160 PDF का
नहीं तो PDF का 160।
166 फॉर the PDF. मिल गया बेटा सबको?
देखो पहले 0 तक की प्रोबेबिलिटी कितनी है, तो 0 के सामने 0.5 है ना, तो वो 0 की प्रोबेबिलिटी नहीं है, 0 तक की। देखो ऊपर देखो जहां नाम लिखा है स्टैंड नॉर्मल, और फोटो देखो शेडेड कर्व दे रखा होगा यहाँ तक की, और कैपिटल एफ या फाई लिखा होगा कहीं ना कहीं, फाई लिखा हुआ है, तो मतलब वो क्यूमुलेटिव प्रोबेबिलिटी बताता है वो। Phi and capital F are the representative for cumulative. अरे ठीक बेटा, तो इसमें कोई नेगेटिव नंबर है? अब देखो, अब हम नेगेटिव नंबर कहाँ से लाएं, माइनस इन्फिनिटी से माइनस ए मांग रहा है, तो क्योंकि हमारे पास नेगेटिव नंबर नहीं है तो एक बच्चे ने सलाह दी जितना एरिया ये है क्या उतना ही एरिया ये भी है? पहले बताओ ना भाई, जो इतने एरिया की प्रोबेबिलिटी होगी वो इतने सेम होगी ना बेटा, और हमारे पास तो नंबर 0 से बड़े ही हैं सारे। तो हम क्या करते हैं, देखिए बोर्ड पे प्लीज, हमने पूछा था probability z less than equal to minus a बताओ, तो क्या मैं उसको z greater than equal to a कर सकता हूं बेटा? और इसको कैसे ले सकता हूं, F z at a. Thank you very much. Example, अगर आपसे कभी भी एग्जामिनर पूछ ले -2/3 की प्रोबेबिलिटी बताओ, तो आप सीधा उसको 1 माइनस एफ जेड एट लिख दीजिएगा। अरे आया समझ में? क्योंकि सिमेट्रिक कर्व है, क्योंकि कैसा कर्व है? हाँ जी, जब अगर कर्व सिमेट्रिक होता है तो हम ये कर सकते होते हैं बेटा, और ये सारे ऑपरेशन z पे लग रहे हैं बेटा। उतारिए, तो ये वाली आप टेबल में देख सकते हैं, 1 माइनस एफ जेड एट 0.66 होगा ना बेटा, 2/3। तो आगे देखो, नेक्स्ट फोटो नंबर 3 बेटा, आपसे एग्जामिनर बोल रहा है कि भाई मुझे माइनस ए से आगे की प्रोबेबिलिटी चाहिए। ठीक है बच्चों, हमें चाहिए प्रोबेबिलिटी z is, अब हमारे टेबल में माइनस तो है ही नहीं भाई कहीं पे भी, तो ऐसा कर सकता हूं बच्चों, देखो माइनस इन्फिनिटी से ए तक जितना एरिया है उतना ही एरिया क्या माइनस ए से इन्फिनिटी में है? अरे बोलो, है ना बेटा? जितना एरिया येलो वाला है उतना ही इधर एरिया तो सेम है, तो एरिया सेम है तो उसका प्रोपोर्शन भी क्या होगा बेटा, सेम होगा। तो इसको ऐसे लिखने में फायदा है, z greater than equal to minus a will be same as what, which is f z at a। अरे है ना, तो कब एग्जाम्पल कभी भी आपसे बोले z greater than equal to -1/3 बताओ, तो आप सीधा f z at देख लेना, आपका आंसर आ जाएगा।
because the area is same. Why the area is same? Because this is the symmetric curve. Fourth number, आगे बढ़े ना, फोर्थ नंबर फोटो। एग्जामिनर कह रहा है कि भाई मुझे Probability बताओ -a से a के बीच की, ये रीजन की Probability चाहिए। So probability z is between -a and a। तो आपको तो पता ही है, आपने ये चीज़ पढ़ी हुई है मेरे से कि सर कभी भी आप ऐसे बोलते थे x is between a and b, तो आप सीधा लिखते थे f x b minus, अरे ऐसे ही करते थे ना आप, कर मत देना, माइनस है यहाँ पर और माइनस नंबर आपको मिलेगा नहीं। तो सोचो, सुनो ध्यान से, क्या मैं ऐसा करूं, इधर सुनो, यहां तक में से ये माइनस कर दूं, बोलो बेटा, तो यहां तक मतलब मैंने up to the point A तक में से माइनस कर दिया, z is less than what, correct है ये बात। और z less than minus a के लिए मैंने क्या बोला था आपको, it is 1 minus probability z less than equal to a बोला था कि नहीं। माइनस को अंदर ले जाओ तो twice z is less than equal to a minus 1 आया क्या। तो आज के बाद कभी भी इस तरह का पूछ ले आपसे कि सर Probability बताओ -2/3 से, तो आप क्या करोगे, 2 times f z at 2/3 minus, सीधा लिख सकते हो आप, ये ऐसे डिराइव करके दिखाने की जरूरत नहीं है आपको। हो गया बेटा, यहां तक समझ में आया सबको? ओके, देखिए बोर्ड पे, तो मैं दोबारा से दिखा रहा हूं आपको, बोर्ड पे ब्रीफ दे रहा हूं कि probability z greater than a आ जाए तो क्या लिखोगे, अरे है ना, probability z greater than minus a आ जाए तो, अरे सेम ही तो लिखोगे क्या, ये एफ जेड होगा ना ये, और लेस देन माइनस ए, अब ठीक है, है ना, और between minus a and a twice a minus, ये आएंगे फॉर्मूले। ये तो खतरनाक काम होने वाला भाई, ये तो है।
Normal 10, 16, ये x का डिस्ट्रीब्यूशन, किसका डिस्ट्रीब्यूशन देखो बेटा? X। तो म्यू क्या हो गया बेटा और सिग्मा क्या हो गया, क्योंकि सिग्मा चाहिए ना अपने को तो, है ना। तो अब probability x is less than 11, क्या करूं बताओ इसका, x को z बनाओ पहले, by sigma is less than 11 minus mu by sigma हो गया। इसको z बोल दो बेटा, 11 माइनस 10 बाय 4, तो क्या 1/4 आ गया ना, which is, तो टेबल में वैल्यू मिल जाएगी आपको इसकी। आगे समझ में ये x is greater than 8, तो x को z बनाओ, 8 minus mu by 8 minus 10 by, क्या आंसर आया बेटा, minus z greater than minus, तो सीधा इसको लिख दूं probability up to the point half. अरे है ना, तो ये जो फॉर्मूले बताए ये यूज होंगे आपके। ये x is greater than 9 और लेस देन 11 निकालना जरा,